Hello friends, welcome back to my channel. आज हम लोग बहुत ही delicious iftar special mutton keema samosa बनाने वाले हैं। सो, हमने पहले हाफ़ के जी mutton कीमा लिया है, उसे हमने वॉश कर लिया है, उसे कुकर में ट्रांसफ़र कर दे। हमें उसमें एक प्याज बारीक चॉप की हुई ऐड करनी है। वन टेबल स्पून नमक, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड करना है और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अब हम उसकी लिड लगा देंगे और उसे हाई फ्लेम पे एक विसल आने तक पकाएंगे। एक विसल आ चुकी है, अब हम उसे लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम उसे बंद कर देंगे। देखिए हमारा कीमा रेडी है। अब हमें चाहिए कुछ इंग्रेडिएंट्स। 250 ग्राम मेथी, 250 ग्राम हमने प्याज लिए हैं बारीक चॉप्ड की हुई, 10 से 12 करी पत्ते बारीक कटे हुए, ऑयल वन कप, धनिया बारीक कटा हुआ वन कप, टू टेबलस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, थ्री चॉप टमाटर, खड़ा धनिया वन टेबलस्पून और हमें चाहिए आधा नींबू, आठ से दस हरी मिर्च बारीक कटी हुई और हमें कुछ ड्राई स्पाइसेस चाहिए, वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ़ टेबलस्पून हल्दी पाउडर, वन एंड हाफ टेबलस्पून धनिया पाउडर, वन टेबलस्पून नमक, गरम मसाला हाफ टेबलस्पून, वन टेबलस्पून ज़ीरा। अब हमें एक कढ़ाई लेनी है, उसमें ऑयल ऐड करना है। अब हम उसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हमें लाइट ब्राउन होने तक पकाना है। अब हमें इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है। एक से दो मिनट तक हमें अदरक लहसुन को पेस्ट को भून लेना है ताकि इसकी रॉ स्मेल निकल जाए।
अब हमें इसमें चॉप टोमेटो ऐड करने हैं, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च ऐड करेंगे और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब हमने खड़े धनिया को थोड़ा सा क्रश कर लिया है और अब हम इसे ऐड करेंगे। उसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब हम उसमें कुछ ड्राई स्पाइसेस ऐड करेंगे। धनिया पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, नमक, ज़ीरा और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब हम उसमें कीमा ऐड करेंगे और उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम उसमें मेथी ऐड करेंगे। और उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
अब हम उसमें हरा धनिया ऐड करेंगे। अब हम उसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसमें हम एक नींबू डाल देंगे और उसे मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारे समोसे की स्टफिंग रेडी है। अब हमने समोसे की पट्टी ली है, उसमें हमने one and half tablespoon stuffing add कर रहे हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं हमने पट्टी को कैसे फोल्ड किया है। अब हमने मैदे में पानी मिलाकर एक पेस्ट बना लिया है। अब हम इसे समोसे के कोर पे लगा देंगे और उसे फोल्ड कर लेंगे। हमें इसे अच्छे तरीके से फोल्ड करना है। अब हम सेकंड पट्टी भी सेम तरीके से फोल्ड करेंगे। हमने सेकंड पट्टी भी फिल कर ली है। आप वीडियो में देख सकते हैं हम उसे कैसे फोल्ड कर रहे हैं। ये हमारा सेकंड समोसा भी रेडी हो चुका है।
अब हमने सारे समोसे ऐसे ही रेडी कर लिए हैं। हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। अब हमने पट्टियों को पीसेस में कट कर लिया है। ये देखिए हमारे समोसे और पट्टियाँ दोनों रेडी है। अब हम पट्टियाँ लेंगे और ऑयल में डालेंगे। ध्यान रखना है कि ऑयल गर्म होना चाहिए। देखिए हमारे पट्टियाँ हो चुकी है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे एक बोल में। अब हम सेम प्रोसेस से सारी पट्टियों को फ्राई कर लेंगे। हमें पट्टियों को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अब हम सेम कढ़ाई में समोसे ऐड कर देंगे और समोसे को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब हम समोसे को पलट देंगे। देखिए समोसे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे, एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। हम सेम प्रोसेस से सभी समोसे को तल लेंगे।
देखिए हमारी बहुत ही tasty delicious iftar special mutton keema samosa ready है और पपड़ी भी। ये बहुत ही क्रिस्पी है, आप भी ट्राई कीजिएगा। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.